Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA guys. आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे, है ना। पेपर की तैयारी ज़ोरों शोरों से चल रही होगी सबकी, और घबराना नहीं है। एग्जाम्स जब पास आते हैं कई बार ऐसा हो जाता है कि टेंशन होनी शुरू हो जाती है कि अब मेरा क्या होगा, मुझे तो कुछ याद ही नहीं है। मैं आपको एक बात बता दूं, आप अकेले नहीं हो, सबके साथ ऐसे ही होता है। तो अपने ऊपर बहुत ज़्यादा लोड लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप बहुत ज़्यादा लोड लोगे ना तो अभी आपको सिर्फ लग रहा है कि आपको चीज़ें याद नहीं है, बहुत ज़्यादा लोड लेने की वजह से वो एक्चुअल में आप भूल जाओगे, तो अवॉइड करें उस चीज़ को। MCQs डिस्कस करेंगे, अगेन इंपॉर्टेंट पीआईबी में से हमने इन MCQs को फॉर्म किया है एंड डेफिनेटली आपको काफ़ी हेल्पफुल ये MCQs रहेंगे। सात MCQs हैं I guess इस लेक्चर के अंदर जो हमें डिस्कस करने हैं। 2000 प्लस नॉन वीडियो MCQ course भी है आपके पास अवेलेबल, आप इसको भी प्लीज़ एक्सप्लोर कीजिए। काफ़ी लो प्राइसेस में आपको ये मिलता है, Discount Code लगाने के बाद तीन सौ रुपये में आपको ये कोर्स मिल जाता है और काफ़ी बेनिफिशियल आपको रहेगा अगर आप एग्रीकल्चर के और एग्जाम्स दे रहे हो, चाहे वो कोई भी एग्जाम है, चाहे वो आपके स्टेट बेस्ड एग्जाम्स हैं, आपका नाबार्ड का कोई एग्जाम है, FCI का कोई एग्जाम है, आईबीपीएस का कोई एग्जाम है, हर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। स्टैटिक प्लस करंट दोनों एलिमेंट्स इसके अंदर जो है वो प्रेजेंट रहते हैं। सो, पहले क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ दोस्तों। पहला क्वेश्चन है कि बासमती क्रॉप सर्वे को कौन कंडक्ट करता है, ठीक है। अभी ये इसको सर्वे को कंडक्ट करने का प्रोसेस शुरू हुआ है, दिसंबर तक इसकी रिपोर्ट आएगी दो हज़ार बाईस में। तो इसको कौन कंडक्ट करता है? Department of agriculture and farmer welfare, NITI Aayog, APEDA, finance ministry या नन ऑफ the above. काफी क्लोज ऑप्शंस हैं और इनके बीच में गेस वर्क करना या एलिमिनेशन करना इजी नहीं है। आपको आता है तभी आप इस क्वेश्चन को आंसर कर सकते हो, तुक्केबाजी का स्कोप नहीं देता ये क्वेश्चन। तो यहाँ पर आपका जो सही जवाब होने वाला है दोस्तों, that will be option C, APEDA. APEDA is the right answer guys, ठीक है। अपेडा इस सर्वे को कंडक्ट करता है। तो बासमती क्रॉप सर्वे के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। APEDA, which is also known as Agriculture and Processed Food Product Export Development Authority, Ministry of Commerce and Industry के अंडर आता है। बासमती क्रॉप सर्वे कंडक्ट किया जाएगा। इसका पर्पस क्या होता है कि कितनी प्रोडक्शन हो रही है बासमती चावल की, ठीक है जी, क्रॉप कितनी हेल्दी है और यील्ड कितना है, ये सब चीजें जो है वो देखी जाएंगी दो हज़ार बाईस तेईस के सीजन के लिए। ये दो साल बाद इसको कंडक्ट किया जा रहा है, दो साल तक इसको कंडक्ट नहीं किया गया था दो हज़ार बीस और इक्कीस में। वैसे तो ये एक एनुअल प्रैक्टिस है, लेकिन दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस में इसको कोविड नाइनटीन की रेस्ट्रिक्शंस की वजह से कंडक्ट नहीं किया गया था, तो इस साल इसको दो साल बाद कंडक्ट कर रहे हैं।
और एक्चुअल में इसकी जो एग्जीक्यूशन है वो कौन करता है? अपेडा तो ओवरऑल काम करती है, एग्जीक्यूशन जो है इसकी बासमती एक्सपोर्ट डेवलपमेंट फाउंडेशन के पास इसकी होती है, बीईडीएफ। ये अपेडा का ही एक तरीके से आप लगा लो कि ऑफिस या एक ब्रांच है, ठीक है, बासमती एक्सपोर्ट डेवलपमेंट फाउंडेशन। हो सकता था कि वो ऑप्शंस के अंदर अपेडा की जगह बासमती एक्सपोर्ट डेवलपमेंट फाउंडेशन भी आपको दे सकता है, तो उसके लिए भी आपने रेडी रहना है। सेकंड क्वेश्चन के ऊपर आ जाएंगे। Wool for pashmina shawl is mainly taken from. Pashmina shawl के जो बनता है, जो वूल होता है वो किस स्पीशीज से लिया जाता है गोट के? Changthangi, wild goat, Nubian ibex, bharal या नन ऑफ द अबव। ये क्वेश्चन में बेसिकली अवेलेबल था क्योंकि हैंडलूम सेक्टर से रिलेटेड न्यूज काफी सारी थी अगस्त महीने के अंदर, क्योंकि आप जानते हो कि नेशनल हैंडलूम डे सेलिब्रेट किया जाता है, okay, and that is why this was also in news. तो पश्मीना शॉल जो है ये बेटा जो वूल यूज की जाती है उसमें चंगथांगी जो स्पीशीज होती है गोट की, उससे जो वूल हमें मिलती है उससे हम ये पश्मीना शॉल बनाते हैं। पश्मीना शॉल के बारे में मैं आपको बता दूं, ये एक टाइप का कश्मीरी वूल शॉल है एंड चांगथांगी गोट जिसका बॉटनिकल नेम है कैप्रा एगेग्रस हिरकस, वहां से ये बेसिकली वूल हम अटेन करते हैं। और ये जो गोट स्पीशीज है ना, आपको हाई ऑल्टीट्यूड रीजन में मिलता है, ठंडी जगहों पर मिलता है। ये आपको यहाँ पर लो ऑल्टीट्यूड रीजन के अंदर नहीं मिलेगा, ठीक है। लद्दाख के हाई प्लेट्यूज में ये मेनली मिलता है। और ये जो गोट्स होते हैं ये विंटर कोट अपना हर स्प्रिंग सीजन में दे शेड इट, और अराउंड 80 टू 170 ग्राम फाइबर आपको एक शेडिंग के अंदर मिलता है, ठीक है। एंड अंडर कोट भी ये नेचुरली शेड कर देते हैं स्प्रिंग में, जो विंटर सीजन में रीग्रो कर जाता है। और इसी वजह से ये काफी कॉस्टली भी होता है क्योंकि एक स्पेसिफिक वेराइटी और एक स्पेसिफिक स्पीशीज ऑफ गोट से पहली बात तो आपको ये वूल मिलेगा और दूसरा काफी कम शेडिंग होती है वूल की। Next question is Punjaduri is a sari that belongs to the state of. Again textile काफी ज्यादा न्यूज में था, हैंडलूम काफी ज्यादा न्यूज में था because of national handloom day. तो पुंजादुरी जो है ये कौन सी स्टेट का साड़ी है? Option A Haryana, B Uttar Pradesh, C Rajasthan, D Karnataka, E Andhra Pradesh. The right answer first of all here guys is option C Rajasthan. देखो अब आप कहोगे कि सर साड़ीज तो बहुत सारी होती हैं। अब पीआईबी के अंदर ना कुछ स्पेसिफिक टेबल उन्होंने एक गिवन था छोटा सा, जिसके अंदर उन्होंने कुछ स्टेट्स की वेराइटीज के बारे में बताया था। अगर आपको सिर्फ उतनी वेराइटीज का भी आइडिया है ना तो भी आपका काम बन जाएगा। ibps afo जैसे एग्जाम्स में तो देखो ये क्वेश्चन ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं, अगर आपने Previous Year Questions देखे हैं तो, तो डेफिनेटली ये आपके लिए यूजफुल रहेगा। तो ये table as it is PIB से कॉपी किया है हमने। आंध्र प्रदेश के अंदर आप देख रहे हो वेंकटगिरी जामदानी कॉटन साड़ी, बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है इसको याद करना। हाँ एक बार में याद नहीं होगा पर बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है, इसको दो चार बार पढ़ोगे ना तो ये याद हो जाएगा। असम में वेजिटेबल डाइड सिल्क साड़ी, गुजरात में तंगलिया sari, dupatta, merino woollen shawl. Himachal में कुल्लू शॉल, जम्मू एंड कश्मीर में कन्नी शॉल, मध्य प्रदेश में चंदेरी साड़ीज, सूट एंड दुपट्टा, मणिपुर में मणिपुरी ट्रेडिशनल एचएल प्रोडक्ट, ये तो कुछ मुश्किल है ही नहीं। नागालैंड में नागालैंड ट्रेडिशनल एचएल प्रोडक्ट क्या होता है, कुछ भी मुश्किल नहीं है याद करना। उड़ीसा में त्रियंतरा साड़ी, प्रतिजना, रामशिला, बेटी कॉटन साड़ी। राजस्थान में पुंजादुरी और कोटा दरिया साड़ी, तमिलनाडु में कांचीपुरम कोरवई सिल्क साड़ी, तेलंगाना में डबल इकत तिलिया रुमल साड़ी। ये सारी की सारी ना सिल्क वेराइटीज हैं, सिल्क के अलग अलग स्टेट्स के अंदर जो आपको वेराइटीज मिलते हैं। उत्तर प्रदेश में रंग cut sari, cotton jamdani and cutwork stole. West Bengal के अंदर आपकी जामदानी साड़ी, जामदानी ड्रेस मटेरियल और जामदानी स्टोल्स आपको मिलते हैं। तो सिल्क बेसिकली एग्जीबिशन एक लगा था, वहां पर ये वेराइटीज का जिक्र जो है वो आया था, तो अगर याद रख लोगे तो अच्छा हो जाएगा। फोर्थ क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ। Hermon is a species of, hermon किसका स्पीशीज है? चिकन, फिश, गोट, कैटल या नन ऑफ द अबव। अब ये भी देखो जो करंट अफेयर में चीज टॉपिक था ना, उससे डिराइव्ड एक क्वेश्चन है, ठीक है। बेसिकली हम इजराइल के साथ एक एग्रीमेंट करके एक प्राइवेट एंटरप्राइज और department of science and technology उसको प्रमोट कर रहा है। तो सबसे पहले तो हेरमोन है क्या? ये एक फिश स्पीशीज है बेटा, ठीक है, और फिश कल्टीवेशन के लिए ही इसका प्रमोशन जो है वो किया जा रहा है। तो वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है कि क्या एग्रीमेंट, क्योंकि वो सब प्राइवेट सेक्टर के अंदर काम चल रहा है। लेकिन यहाँ पर कुछ इंफॉर्मेशन हमें पीआईबी से तिलपिया के बारे में मिली कि तिलपिया धीरे धीरे it is emerging as the most productive internationally traded fish, ठीक है, एंड काफी कॉमर्शियली पॉपुलर हो चुका है दुनिया भर के काफी पार्ट्स के अंदर। एंड एक्सपर्ट्स ऑल्सो से कि यार ये जो तिलपिया है ना, ये एक तरह का एक्वेटिक चिकन है। इसको एक्वेटिक चिकन क्यों बोला जाता है? क्योंकि एक तो ये बहुत क्विकली ग्रो करता है, ठीक है, और इसकी कल्टीवेशन जो है वो काफी लो मेंटेनेंस होती है, उसमें आपको बहुत ज्यादा कुछ खर्चा नहीं करना पड़ता। अब ये जो हरमन वेराइटी है ये टू स्ट्रेन्स ऑफ तिलपिया का हाइब्रिड है। एक है male strain which is your Oreochromis niloticus और दूसरा है ओरियोक्रोमिस ऑरियस जो फीमेल है। एंड इन दोनों के क्रॉस ब्रीडिंग से एक हाइब्रिड जो क्रिएट किया गया, it is said to have some special characteristics, जैसे कि जो आपका हार्मोन है इसके अंदर ग्रोथ रेट इसका काफी हाई होता है, काफी जल्दी जो है फिश ग्रो कर जाता है, लो टेम्परेचर रेजिस्टेंट है, ठीक है, टेम्परेचर काफी सारे टेम्परेचर्स के अंदर आप इसको एडजस्ट जो है वो कर सकते हो without you know hurting the productivity. Live light attractive colour है, ठीक है। उसके बाद all hybrid fry progeny of males only without conventional system of usage of hormones, ठीक है। तो ये सारी की सारी प्रोडक्शन जो है प्राइवेट सेक्टर के अंदर की जाएगी, ऑलराइट, और इसीलिए ये न्यूज के अंदर था, बहुत ज्यादा इसके अंदर टेंशन लेने की जरूरत नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ, फिफ्थ क्वेश्चन, एज पर मनरेगा, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। What percentage of beneficiaries must be women. एक तरह से रूरल डेवलपमेंट वाले पार्ट का और एग्रीकल्चर के पार्ट को भी बेसिकली ये, अ, के लिए इंपॉर्टेंट रहता है। So, uh, as per MNREGA what percentage of beneficiaries must be women, कितने परसेंटेज कम से कम वुमेन होने चाहिए मनरेगा के अंदर जिनको बेनिफिट मिले। So the right answer over here guys will be option B, 33%। 33% जो बेनिफिशियरीज हैं they must be women. Okay, और यहाँ पर एक डेटा थोड़ा सा गिवन था, ये डेटा नाबार्ड का जो बच्चे पेपर देने जा रहे हैं फेज 2 का, या जिनका सब्जेक्टिव पेपर होता है, डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है, वहां पर ये डेटा यूज कर सकते हो। ये बेसिकली सरकार ने हाईलाइट किया है कि पिछले 4 सालों के अंदर, अ, जो है वुमेन का पार्टिसिपेशन कितना रहा है। 19-20 में टोटल पार्टिसिपेशन में वुमेन का जो था वो 54.78 था, यानी कि अगर 100 लोगों को मनरेगा का बेनिफिट मिल रहा है तो उसमें से 54.78 जो है वो वुमेन थे। 2020-21 में 53.19, 21-22 में 54.54, 54.67, 22-23 में 56.02। तो आप देख रहे हो कि 33% हमने रखा है, लेकिन उससे कहीं ज्यादा जो है वुमेन पार्टिसिपेशन मनरेगा के अंदर देखने को मिलेगा। ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपको एज सच जो, अ, होता है ना, हम कहते हैं कि पीआईबी के जो नोट्स मार्केट के अंदर आ रहे हैं या जो चीजें आ रही हैं उसके अंदर आपको नहीं मिलेगा। Now, as per section 29 of the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, central government जो है वो नए, अ, काम ऐड कर सकती है in the permissible list of work. ठीक है, मनरेगा के अंदर कुछ काम लिस्टेड है कि हाँ इन कामों के लिए आप मनरेगा वर्कर्स को यूज कर सकते हो, वो मनरेगा एक्ट के शेड्यूल 1 में आते हैं। तो रिसेंटली सरकार ने ना एक पर्टिकुलर हॉर्टिकल्चर प्लांटेशन को भी इंक्लूड किया था कि इस पर्टिकुलर हॉर्टिकल्चर प्लांटेशन के लिए अगर आप लेबर जॉब करवा रहे हो तो वो मनरेगा के अंडर काउंट होगा। तो वो कौन से क्रॉप की प्लांटेशन है? Option A tea, B coffee, C dragon fruit, D rubber, E none of the above. तो ये काफी एक अच्छा क्वेश्चन है। Now the right answer over here guys will be option C dragon fruit. Dragon fruit के, अ, हॉर्टिकल्चर प्लांटेशन के अंदर जो, अ, मैनुअल, अ, वर्क्स हैं उसको अब सरकार ने शेड्यूल 1 ऑफ मनरेगा एक्ट के अंदर जो है वो ऐड किया है। Okay, so this was the news, revision of permission work under MNREGA scheme. Alright, so section 29 है मनरेगा का जो सेंट्रल गवर्नमेंट को ये पावर देता है कि वो नए काम ऐड कर सके। स्टेट गवर्नमेंट इसके लिए रिकमेंडेशन दे सकती है सेंटर को, लेकिन अल्टीमेटली ऐड जो करने का काम है वो सेंटर ही करेगा। ठीक है, वो काम कौन करेगा? सेंटर करेगा। ओके, अभी तक अगर आप देखोगे अराउंड 265 वर्क्स हैं, ये आपको याद करने की कुछ जरूरत नहीं है। स्टेट डिमांड करती है और सेंटर उसको फिर ऐड कर देता है। ठीक है, वो जो, अ, लिस्ट होती है उसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट की एक कमेटी है, वो हर साल देखती है कि किसी एक्टिविटी को ऐड करना है या नहीं करना है, और रिसेंटली ड्रैगन फ्रूट को ऐड इसके अंदर किया गया था। इसके अलावा और भी कुछ एरियाज हैं जिनको अभी ले-, अ, रिसेंटली ऐड किया गया है मनरेगा के अंदर, जैसे अगर कोई बायोगैस प्लांट बनाता है कोई इंडिविजुअल तो वो मनरेगा के अंडर आ जाएगा। ठीक है, अ, अगर कोई अनस्किल्ड वेज कंपोनेंट है बायोगैस प्लांट कम्युनिटी अगर कोई बायोगैस प्लांट कंस्ट्रक्ट कर रही है वो आ जाएगा। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन अगर कोई टनल की मेंटेनेंस कर रही है, ठीक है, ब्रिज अगर कोई बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन कंस्ट्रक्ट कर रही है, तो वो सारी के सारे जो टास्क हैं आप मनरेगा के अंदर ऐड कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the per capita water availability per annum in India. 2011 के सेंसस के हिसाब से पर कैपिटा वाटर अवेलेबिलिटी क्या है? 1816 क्यूबिक मीटर। ये एनुअल है कि एक व्यक्ति को एक साल में कितनी अवेलेबिलिटी है पानी की। 1816 cubic metres, 1545, 1434, 1333 and none of the above. अब यहां पर आपका जो सही जवाब होगा वो होगा दोस्तों 1545 क्यूबिक मीटर्स 2011 के सेंसस के हिसाब से। तो अगर आप वाटर अवेलेबिलिटी देखते हो तो वाटर अवेलेबिलिटी 2001 के सेंसस में इट वाज 1816, जो कम होकर के 1545 हो गई 2011 में, और 2021 में इट इज एस्टिमेटेड कि ये 1486 क्यूबिक मीटर्स रह जाएगी। तो अगर वाटर अवेलेबिलिटी या वाटर से रिलेटेड या वाटर इश्यूज से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है तो आप ये पॉइंट कर सकते हो कि देखो एवरेज जो annual per capita water availability है 2001 से 2011 के बीच में कम हुई, अब 2011 से 2021 के बीच में भी कम हुई। ये शो कर रहा है कि वाटर के ऊपर कितना ज्यादा स्ट्रेन है, ठीक है। So these were the 7 questions that we had to discuss guys, and I think आप लोगों को मजा आया होगा इनको करने में। फिर भी कोई डाउट हो तो आप प्लीज पूछिए जरूर, बिना झिझक के आप कमेंट कर सकते हो। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर आकर के बात कर सकते हो, Whatsapp कर सकते हो, मेल कर सकते हो, जो आपका दिल करे आप उस तरीके से बात करें। लेक्चर में मजा आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत जरूर मत भूलिएगा और दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए all the best and bye.